हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है i-Magnus पर। आज आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। बहुत ही जल्द मध्य प्रदेश की पुलिस व्यवस्था और शासन व्यवस्था में परिवर्तन होने जा रहा है। वो एक सिस्टम आपके पास लागू हो चुका है, जैसा कि आप लोग लगातार खबरों में पढ़ रहे होंगे। मध्य प्रदेश में एक नई व्यवस्था जिसे कि पुलिस कमिश्नरी सिस्टम कहा जाता है, वो लागू की जा चुकी है। अभी फिलहाल में यह मध्य प्रदेश के केवल दो शहरों भोपाल और इंदौर में लागू की गई है। आज हम ये चर्चा करने वाले हैं कि इस व्यवस्था से मध्य प्रदेश के प्रशासन में और पुलिस में क्या-क्या बदलाव हो, क्या ये व्यवस्था हमारे लिए उपयोगी है या फिर इससे आम जनता को कुछ समस्याएं झेलनी पड़ेंगी या ऐसे क्या बदलाव होंगे। और ये जानना बहुत ज़रूरी है, प्रत्येक आम व्यक्ति के लिए जानना ज़रूरी है। साथ ही साथ में जो प्रशासनिक सेवा के अभ्यर्थी हैं, विद्यार्थी हैं, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, क्योंकि इससे प्रीलिम्स के अंदर और मेंस दोनों के अंदर प्रश्न बनने की सारी संभावना। चलिए जानने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आप लोग पढ़ रहे होंगे, टॉपिक का नाम है पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम, यानी पुलिस कमिश्नरी प्रणाली। तो सबसे पहली चीज तो ये जानते हैं कि वास्तव में ये प्रणाली से संबंध क्या है। तो देखिए, समझिए, आप लोग समझते हैं कि भाई सबसे महत्वपूर्ण जो विषय राज्यों के पास है उसको बोलते हैं हम लोक व्यवस्था एवं पुलिस। ये जो विषय है इसके अंतर्गत क्या होता है, जैसे किसी भी जिले के अंदर मुख्यतः जो आपका प्रदेश है वो जिलों में बटा हुआ होता है, तो प्रत्येक जिले के अंदर वहां की प्रशासन और पुलिस व्यवस्था को संभालने के लिए एक व्यवस्था चलाई जाती है जिसे हम कहते हैं क्या, जिसे चेक एंड बैलेंस कहते हैं। समझिए क्या है, भारतीय संविधान को जैसे ही हम देखते हैं, आप सभी लोगों को पता होगा भारतीय संविधान क्या है। संविधान मतलब ऐसा दस्तावेज जिसके आधार पर विभिन्न प्रकार के कानूनों को बनाया जाता है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद सात की प्रविष्टि वन और टू यानी एंट्री वन और टू के अंदर यह बताया गया है कि किसी भी राज्य के अंदर पुलिस और लोक व्यवस्था का जो विषय रहेगा उस पर राज्य सरकारें ही कानून बनाएंगी या उससे संबंधित कोई भी निर्णय राज्य सरकारों द्वारा लिया जाएगा। यानी इस प्रकार आप कह सकते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर, लोक व्यवस्था और पुलिस जो विषय है वह राज्यों का विषय है। यानी कि संविधान ने ये शक्ति किसको दे दी है, राज्यों को दे दी है। और इस व्यवस्था के अंतर्गत अभी तक, यानी कि स्वतंत्रता लेकर, मध्य प्रदेश के संदर्भ में बात कर रहा हूं, स्वतंत्रता से लेकर वर्तमान तक हमारे पास जो व्यवस्था चल रही थी उसे कहते हैं नियंत्रण एवं संतुलन की दोहरी व्यवस्था। इसको थोड़ा सा समझते हैं, जनरल भाषा में समझते हैं। जैसे आपको पता है सबसे बड़ा जो इकाई है राज्य के अंदर उसे कहा जाता है जिला। और जिले के अंदर दो प्रकार की व्यवस्था होती है, एक होता है प्रशासन को चलाना दूसरा होता है पुलिस चलाना। और इसके लिए हमारे पास व्यवस्था किस प्रकार की रखी गई थी कि प्रशासन का जो हेड बनाया गया था उसे हमने नाम दिया था कलेक्टर, और कलेक्टर के साथ साथ इसके लिए एक शब्द और यूज होता है जिसको हम कहते हैं डीएम, ये भी आप लोगों ने सुना होगा। और पुलिस का जो मुखिया होता है जिले के अंदर उसे कहा जाता है एसपी। यानी अभी हमारे पास जो व्यवस्था थी वो इस प्रकार की थी कि जिले के अंदर दो महत्वपूर्ण पद होते थे, एक होता था कलेक्टर या डीएम, दूसरा होता था पुलिस या एसपी। पुलिस का प्रमुख एसपी और प्रशासन का प्रमुख डीएम। अब इनमें आपने देखा होगा, ये कहा जाता है, बहुत से लोगों के मुंह से आपने सुना होगा कि जिले का जो राजा होता है, जिले का जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है, वह कौन होता है? आपका कलेक्टर या डीएम होता है। यानी कि ये माना जाता था, ये देखा जाता था कि कलेक्टर के पास अधिक पावर होती है, एसपी के पास पावर कम होती है। ऐसा कुछ लोग कहते हैं, नॉर्मली ऐसा ज़्यादा होता नहीं है। यानी कि ये बातें क्यों कही जाती थी, क्या कारण था, तो समझिए। जैसे ये जो डीएम शब्द आपके पास लिखा है, अगर इसका हम फुल फॉर्म देखें तो इसका फुल फॉर्म निकलता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। क्या निकलता है? District magistrate. इसका मतलब क्या हुआ, यानी कहीं ना कहीं पर ये क्या करेगा, मजिस्ट्रेट शब्द जैसे ही आपके पास आया, इससे आप अंदाजा ये लगा सकते हैं कि इस अधिकारी के पास कुछ ना कुछ कानूनी पावर होगी, यानी न्यायिक शक्तियां भी इसके पास होंगी, यानी न्याय से संबंधित कार्य भी इस व्यक्ति को दिए गए होंगे। अब समझिए, यानी इसको विभिन्न प्रकार की न्यायिक शक्तियां दी गई। न्यायिक शक्तियां देने से क्या किया गया कि पुलिस से संबंधित जो भी राइट्स थे, यानी सपोज that कभी कोई इमरजेंसी हुआ, कहीं शहर में दंगा हो गया या कहीं धरना प्रदर्शन में कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो उस समय पर पुलिस को अपना कार्य करने के लिए प्रशासन यानी कि डीएम से अनुमति लेनी पड़ती थी। इसी व्यवस्था को कहा जाता है नियंत्रण एवं संतुलन की दोहरी व्यवस्था। यानी कि डीएम के अंडर एसपी आते थे जब भी कोई आपातकालीन घटना होती थी उसके लिए। किंतु जैसे ही अब चूंकि आपको मैंने बताया कौन सी प्रणाली आ रही है मध्य प्रदेश में, पुलिस कमिश्नर प्रणाली, तो पुलिस कमिश्नर प्रणाली के आने से ये जो कलेक्टर के पास बहुत सारी ऐसी कौन सी मजिस्ट्रेट संबंधी जो शक्तियां हैं वो ट्रांसफर होकर किसके पास पहुंच जाएंगी, पुलिस के पास पहुंच जाएंगी। यानी पुलिस का जो कमिश्नर होगा अब वो ये मजिस्ट्रेट संबंधी शक्तियों का भी उपयोग करे। अभी हम डिस्कस करेंगे ऐसी कौन-कौन सी शक्तियां हैं अब जिन पर पुलिस डायरेक्ट कार्रवाई कर सकती है, अभी तक जिनके लिए उसे डीएम या कलेक्टर से परमिशन लेने की जरूरत पड़ती थी। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा कि अभी तक जो व्यवस्था चल रही थी वो दोहरी व्यवस्था थी, डुअल सिस्टम था, जिसमें प्रशासन का प्रमुख कलेक्टर होता था और पुलिस का प्रमुख एसपी होता था। और आपके क्या कहते हैं, इमरजेंसी समय में क्या करना पड़ता था, एसपी को डीएम के अनुमति के अधीन कार्य करना पड़ता था। अब यहाँ पर क्या किया गया, यहाँ पर आपकी व्यवस्था चेंज की गई और चेंज करने के साथ ही अब पुलिस को यानी कि कमिश्नरी सिस्टम के अंतर्गत ये सारी चीज़ें कमिश्नर को दी गई। अब देखिए उसमें कौन-कौन से अधिकार दिए गए। जैसे आपने सुना होगा जब भी आपके पास चुनाव आता है धारा 144 लागू कर दी जाती है, या फिर कोई इमरजेंसी समय होता है तब भी आपने सुना होगा धारा 144, कौन सी धारा 144 सीआरपीसी। याद रखना ये किसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं हम, अधिकतर बात कर रहे हैं सीआरपीसी के बारे में। सीआरपीसी क्या होता है ये अलग मैटर है, उसके बारे में कभी बाद में डिस्कस करेंगे। तो धारा 144 के अंतर्गत क्या होता था, आपने सुना होगा ये कहा जाता था कि कहीं पर भी कोई भीड़ इकट्ठी नहीं होगी, यदि भीड़ इकट्ठी होगी तो पुलिस और प्रशासन को उस भीड़ को तितर-बितर करने की शक्ति प्रदान की जाती। तो धारा 144 जो लागू की जाती थी अभी तक वो किसके, डीएम के आदेश से की जाती थी, किंतु अब वो चेंज होकर किसके आदेश से की जाएगी, पुलिस कमिश्नर के आदेश से की जाएगी। एक बदलाव ये देखा जाएगा। दूसरा बदलाव ये देखा जाएगा कि धारा 151 यानी शांति भंग, शांति भंग की भी शक्ति किसको दी जाएगी, अब पुलिस को दी जाएगी। यानी कि यदि आपको ऐसा लगता है कि कोई ऐसा व्यक्ति आपके समाज के अंदर है जो किसी ऐसे प्रकार के कार्य को कर सकता है जिससे लोक व्यवस्था आपकी क्या हो, खराब हो, तो इस आधार पर उसको क्या कर सकते हैं, गिरफ्तार कर कर जेल भेजा जा सकता है। ये अभी तक डीएम के आदेश से होता था, किंतु अब ये कौन करेगा, पुलिस कमिश्नर करेगा। इसके अलावा 107-16 ये भी एक धारा थी जिसके अंतर्गत पुलिस क्या करेगी, प्रतिबंधात्मक कार्रवाई कर सकती है। जैसे उसको लगता है कि कहीं पर कोई व्यक्ति कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है तो उसको अरेस्ट कर सकती है और जमानत पर या जमानत लेकर उसे छोड़ सकती है, इस प्रकार। इसके अलावा गुंडा एक्ट, गैंगस्टर एक्ट, पशु क्रूरता, इसके अलावा जेल, जेल की बात करें तो जेल में जो बंदी बंद हैं उनको पैरोल पे छोड़ना, ये सारा काम भी अब कौन करेगी, पुलिस करेगी। ये सारी चीजें पहले डीएम के अधीन जा रही थी, अब कहां पर आ गई है, पुलिस के अधीन। इसके अलावा गृहबंद समाज अपराध के लिए एनएसए, एनएसए आपने सुना होगा, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, उसके अंतर्गत भी अब कार्रवाई कौन कर सकती है, पुलिस कर सकती है। धरना प्रदर्शन आदि पर भी सरकारी गोपनीयता, यानी बहुत सारे ऐसे अधिकार जो अभी तक प्रशासन के अंतर्गत कलेक्टर या डीएम के पास होते थे, अब वो पुलिस के पास पहुंच जाएंगे। यानी काफी कुछ बदलाव अब मध्य प्रदेश के इन दो महानगरों की प्रशासनिक और पुलिस व्यवस्था में देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर प्रश्न आपके, यदि आप प्रशासनिक सेवा के अभ्यर्थी हैं, विद्यार्थी हैं, तो बहुत सारे प्रश्न आपके पास यहाँ से बनेंगे। हो सकता है वो इनमें से किसी एक धारा को लेकर प्रश्न पूछ सके।
हो सकता है अभी इसके इतिहास के बारे में जैसे मैं आपको बताऊंगा तो वहां से प्रश्न बन जाए, है ना। इतनी चीजें आपको समझ आई होंगी। चलिए अब देखते हैं इसके अलावा और क्या कर सकती है। तो अभी तक आपने सुना होगा कि यदि आपको कोई अस्त्र या शस्त्र यानी कि हथियार लेना होता था, जैसे आपको कोई राइफल लेनी है, यदि आपको रिवॉल्वर लेनी है, तो उसका लाइसेंस बनाने के लिए आप कहाँ पर, डीएम ऑफिस पर अप्लाई करते थे। लेकिन अब वो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे, आप कहाँ अप्लाई करेंगे, पुलिस कमिश्नर के पास। यानी लाइसेंस बनाने का अधिकार, इसके अलावा बार का अधिकार, इस टाइप के जो अधिकार हैं आपके पास, यानी लाइसेंस से संबंधित जो भी डिपार्टमेंट है बेसिकली अब वो किसके पास पहुंच गया है, पुलिस कमिश्नर के पास। इसके अलावा आयोजन संबंधी अधिकार, जैसे आपके जिले के अंदर कोई सांस्कृतिक आयोजन किया जाता है तो अभी तक कौन देता था ऑर्डर, अभी तक डीएम देते थे, लेकिन अब कौन देगा, कमिश्नर देगा। यदि कोई धरना प्रदर्शन विरोध किया जाता है तो उसके लिए भी आपको अनुमति कहां से लेनी पड़ती थी, डीएम से या कलेक्टर से। किंतु अब ये अधिकार किसको दे दिए गए हैं, पुलिस कमिश्नर। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि इस एक सिस्टम से प्रशासन के कुछ अधिकारों को क्या किया गया, ट्रांसफर किया जा रहा है, किसकी तरफ, पुलिस की तरफ। तो इससे आप समझ सकते हैं कि अब पुलिस काफी कुछ क्या हो जाएगी, पावरफुल हो जाएगी। अब हम सोचें कि भाई ऐसा क्यों किया जा रहा है, अच्छी व्यवस्था चल रही थी, प्रॉब्लम क्या होती है। तो देखिए समस्या क्या है, जब भी कोई इमरजेंसी कंडीशन आती है और उस समय पर पुलिस को तुरंत कार्रवाई की जरूरत होती है, किंतु अभी जो हमारे पास पुरानी व्यवस्था चल रही थी जिसका नाम था नियंत्रण एवं संतुलन की व्यवस्था, इसके तहत उसे डीएम से परमिशन लेने के लिए वेट करना पड़ता था। और चूंकि इमरजेंसी कंडीशन में जैसा कि आप जानते हैं तुरंत कार्रवाई की जरूरत होती है, तो इस व्यवस्था के अंतर्गत समय लगने से कभी-कभी कार्रवाई सही प्रकार से संपन्न नहीं हो पाती थी। इसीलिए हमने क्या किया, या मध्य प्रदेश सरकार ने क्या किया, अब इस व्यवस्था को मध्य प्रदेश के अंदर लागू कर दिया, और जिससे कि आपातकालीन परिस्थितियों में, इमरजेंसी कंडीशंस में पुलिस तुरंत कार्रवाई कर सके। तो इतने सारे अधिकार पुलिस को दिए गए। अब थोड़ा सा देख लीजिए क्या हुआ है। मैंने आपको बताया कि भाई मध्य प्रदेश के दो शहर, एक शहर है इंदौर और दूसरा शहर है कौन सा, भोपाल। यहाँ पर आपके क्या किया गया है, पुलिस कमिश्नरी व्यवस्था लागू की गई है। इंदौर में यदि हम बात करें कितने थाने हैं, इंदौर के 36 थानों के अंतर्गत इसको लागू किया गया है, भोपाल के 38 थानों के अंतर्गत इसको लागू किया गया है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन दोनों महानगरों के देहात क्षेत्रों में अभी भी आपकी पुरानी व्यवस्था ही लागू रहेगी, अर्थात वहां पर कमिश्नरी ना होते हुए अभी भी जो पुलिस का प्रमुख होगा वो कौन कहलाएगा, एसपी ही कहलाएगा, ना कि कमिश्नर कहलाएगा। ये फैक्ट है आपके प्रशासनिक सेवा के अभ्यर्थियों के लिए कि कितने थानों में ये व्यवस्था लागू की गई है। और इंदौर में अभी जो आपका पुलिस कमिश्नर बनाए गए हैं उनका नाम है हरिनारायण चारी मिश्रा।
हरिनारायण चारी मिश्र, ठीक है। जबकि भोपाल में जो बनाए गए हैं उनका नाम है मकरंद देउस्कर, मकरंद देउस्कर। तो ये आपको नाम याद रखने हैं, ये आज ही इनको घोषित किया गया है, पुलिस कमिश्नर के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो ये कुछ फैक्ट हैं जो आपको याद रखने हैं। अब ये स्ट्रक्चर देखिए कि भाई जो होगा, यानी आपके शहर के अंदर भोपाल और इंदौर दोनों के अंदर सबसे प्रमुख जो पुलिस का व्यक्ति होगा उसे पुलिस आयुक्त कहा जाएगा। और ये जो व्यक्ति होगा ये एडीजी, वर्तमान व्यवस्था की एडीजी रैंक का अधिकारी होगा। इसके अधीन दो डीआईजी रैंक के अधिकारियों को एसीपी के रूप में, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस के रूप में नियुक्त किया जाएगा। उसके बाद उनके नीचे यदि हम देखें तो एसपी रैंक के आठ अधिकारी है ना, जिनको पुलिस आयुक्त उपायुक्त के रूप में नियुक्त किया जाएगा, आठ अधिकारी होंगे। इसके अलावा उनके नीचे एएसपी रैंक के दस अधिकारी और फिर तैंतीस जो होंगे आपके डीएसपी रैंक के अधिकारी। तो ये भोपाल के लिए। यहाँ पर इसी प्रकार का एक मॉडल कमिश्नरी आपका इंदौर के लिए भी है, जिसमें कुछ नीचे ये जो चेंजेस है यहाँ पर 33 की जगह 30 मिल जाएगा, तो थोड़े बहुत चेंजेस आपको यहाँ दिखाई देंगे। तो ये व्यवस्था मध्य प्रदेश में लागू हो चुकी है, बहुत महत्वपूर्ण व्यवस्था है। आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि भाई प्रशासन में और पुलिस में क्या अंतर इससे आएगा। अब थोड़ा सा इसके इतिहास को देख लेते हैं कि क्या मध्य प्रदेश पहला राज्य है जिसने इसको लागू किया या इससे पहले भी भारत में ये लागू की गई। तो समझिए, अगर हम भारत की बात करें तो भारत में सबसे पहले पुलिस एक्ट आया था 1861, 1861 में अंग्रेजों के शासनकाल में भारतीय पुलिस अधिनियम बनाया गया था, किंतु ये कमिश्नरी प्रणाली उससे भी पुरानी है। आप समझिए, 1856 में पहली बार कमिश्नरी सिस्टम लागू किया किए जाने की बात की गई और वो स्थान था कोलकाता। यानी क्या कहा गया कि पुलिस कमिश्नरी सिस्टम जो लागू किया जाएगा वो कहाँ किया जाएगा, कोलकाता में किया जाएगा, किंतु यहाँ पर लागू नहीं हो पाया। तो फिर लागू कहाँ हुआ, 1856 में ही, 1856 में ही ये लागू कर दिया गया चेन्नई में। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहली बार जो पुलिस कमिश्नर आपका नियुक्त किया गया वो किस राज्य में या किस शहर में नियुक्त किया गया, उसका आंसर है चेन्नई। ठीक है, तो 1856 में कोलकाता, 1856 में चेन्नई। किंतु इसके बाद मैंने बताया क्या आया, 1861 में आपका पुलिस एक्ट आया और इसके बाद 1864 में, 1864 में बंबई, तत्कालीन बॉम्बे राज्य में कमिश्नरी व्यवस्था शुरू कर दी। यानी ये इतिहास के रूप में यदि हम देखें तो 56 से ये व्यवस्था शुरू हुई, 64 में बॉम्बे में आई। उसके बाद 1978 स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ में दिल्ली में, कहां पर? दिल्ली में पुलिस कमिश्नरी व्यवस्था को लागू किया गया। आफ्टर दैट अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश ने भी इसको लागू किया है, जबकि मध्य प्रदेश ने बिल्कुल अभी दो दिन पहले और आज ही यानी कल, कल की बात करें हम, आपके पुलिस कमिश्नरों की नियुक्ति की। इतना आपको इतिहास समझ में आ रहा होगा इसका। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है सिविल सेवा के अभ्यर्थियों के लिए, जहां से प्रश्न बनने की संभावनाएं बन सकती है। इतनी चीजें समझ आई। चलिए अब थोड़ा सा देखें, क्या ये डायरेक्ट कर दिया गया? नहीं, इसके लिए कुछ कमेटियां बनाई गई कि भाई पुलिस कमिश्नरी सिस्टम को लागू किया जाए, नहीं किया जाए, क्या किया जाए, उसके लिए कुछ कमेटियां बनाई गई। तो सबसे पहली जो कमेटी आपके सामने बनाई गई उसका नाम था धर्मवीरा आयोग। बेसिकली ये इसके लिए नहीं बनाया गया था, ये छठा राष्ट्रीय पुलिस आयोग था जो कि 1977 में बनाया गया। पुलिस व्यवस्था में सुधार के लिए, पुलिस व्यवस्था में नवाचारों को अपनाने के लिए, इनोवेशंस के लिए क्या किया गया था, धर्मवीरा आयोग बनाया गया था। और इस आयोग ने अपनी सिफारिशों में एक सिफारिश यह भी की थी कि ऐसे नगर जिनकी जनसंख्या पांच लाख से अधिक है, उन नगरों में क्या किया जाए, कमिश्नरी सिस्टम को लागू किया जाए। ये इन्होंने एक सुझाव दिया, सिफारिश दी। तो ये पहला आयोग आपका इससे संबंधित मिलता है। ये मैं बात कर रहा हूँ स्वतंत्रता के बाद की, स्वतंत्रता के पहले उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो धर्मवीर आयोग 1977, छठा राष्ट्रीय पुलिस आयोग, उसने क्या किया, पुलिस कमिश्नरी प्रणाली को लागू करने के लिए सुझाव दिया। फिर उसके बाद दूसरा आपके पास बना सन 2000 में, जिसका नाम था पद्म पद्मनाभैया समिति। ये समिति क्या थी, इस समिति से भी बात की गई पुलिस सुधार के लिए। तो इन्होंने भी अपनी रिपोर्ट में यह कहा कि जो ज्यादा जनसंख्या वाले हैं, यहां समझिएगा, यहां बात की जा रही है ज्यादा जनसंख्या, यहां पर यह नहीं लिखा था कितनी जनसंख्या, ये याद रखना है। धर्मवीरा आयोग जो बात करेगा वो पांच लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों की बात कर रहा है, जबकि ये जो समिति है वो आपकी ज्यादा जनसंख्या वाले शहरों के बारे में बात कर रही है। तो ये दूसरी समिति। फिर 2005 में आपका गृह मंत्रालय ने एक पुलिस तंत्र आयोग, पुलिस तंत्र में सुधार के लिए एक आयोग बनाया और इस आयोग ने भी अपनी रिपोर्ट में यह सुझाव दिया कि 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में क्या किया जाए, आपकी पुलिस कमिश्नरी व्यवस्था को लागू किया जाए। और वर्तमान में यदि आपको बताऊं तो वर्तमान में लगभग 100 शहरों में, कितने 100 सिटीज में आपकी पुलिस कमिश्नरी व्यवस्था लागू की गई। तो ये इसका एक इतिहास था, इससे संबंधित समितियां थी। अब एमपी में मैं आपको बताऊं, 1981 में, 1981 से इस सिस्टम को लागू करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, किंतु 2021 दिसंबर में आकर इसे लागू किया जा चुका है। फिलहाल में मैंने बता दिया दो शहर, एक तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, झीलों का शहर, और दूसरा मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर। यहाँ पर इसको लागू किया गया है और अभी इसको ये देखा जाएगा, मूल्यांकन किया जाएगा कि ये कितनी सफल रही। उसके बाद राज्य के अन्य शहरों में भी इसको लागू किए जाने की व्यवस्था है। अब थोड़ा सा समझिए, क्या इस प्रणाली को लागू करना आम जनता के लिए लाभदायक है, प्रशासन के लिए लाभदायक है, या फिर इससे कुछ हानियां हो सकती है? समझिएगा आप बात। तो भाई अभी तक आप लोगों ने सुना होगा, जैसे ही आपके सामने नाम आता है पुलिस, पुलिस का नाम सुनते ही हमारी विचारधारा एकदम बदल जाती है। हमारे सामने एक ऐसा चेहरा आता है जो कि हमारी मदद करने के बजाय कभी-कभी हमारा शोषण भी कर लेता है। इस प्रकार की घटनाएं हम देख चुके हैं। तो क्या कमिश्नरी सिस्टम में इतने अधिकार देने से पुलिस व्यवस्था को, पुलिस कमिश्नर को कहीं ऐसा तो नहीं होगा वो जनता के हित की बजाय उनके अहित में काम करने लगे? ये एक बहुत सोचने वाली बात है। और समय-समय पर विभिन्न विद्वानों ने, विचारकों ने और नौकरशाही के सबसे बड़े थिंकर विद्वान मैक्स वेबर ने भी इस बारे में बात की है कि कहीं ना कहीं नौकरशाही शोषण के यंत्र के रूप में भी कभी-कभी कार्य करने लगती है और उसके अंदर विभिन्न प्रकार की बुराइयां, लाल फीताशाही प्रकार की, भाई भतीजावाद प्रकार की आ जाती है। तो भाई सिस्टम बहुत अच्छा है, लागू करने से आपके विभिन्न प्रकार की समस्याओं का समाधान संभव है, किंतु जरूरत इस बात की है कि इस सिस्टम को कंट्रोलिंग के साथ, कमांडिंग के साथ लागू किया जाए, जिससे कि किसी भी गलत प्रकार की कार्रवाई को अंजाम न दिया जा सके। आम जनता के हित में ये व्यवस्था रहे, आम जनता के अहितकारी ये सिद्ध ना हो। तो I hope आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो मुझे कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।